जय हिंद। फटाफट आ जाओ बाबा, I am waiting, सारे का वेट कर रहे हैं हम, जल्दी से फटाफट आ जाओ, आ जाओ कि जैसा हम लोग ने बोला था कि लेके आएंगे। आवाज क्लियर है ना? आवाज सही है ना? एक बार चेक कर लीजिए, आवाज क्लियर है? हेलो हेलो हेलो, सारे आ जाओ, फटाफट आ जाओ, फटाफट आ जाओ जल्दी से। कि जैसा हम लोग ने बोला था कि Bihar S S C full on मस्ती के साथ, पूरा फ्री के साथ होगी इस चैनल पे, और वैसा ही होगा। और मैं जो कल बोला गया था आप लोग को कि मैं जिस सेगमेंट के साथ आऊंगा उसी सेगमेंट के साथ आया हूं। हमको हमको चाहिए और जल्दी से आ जाओ, फटाफट सारे आ जाओ, सारे फटाफट आ जाओ। और बेटा अठारह हजार पुरने में मात्र दो बाकी है, अठारह हजार पुरने में मात्र दो बाकी है, और इसको अठारह हजार जल्दी से कर दो, इसको अठारह हजार एटीन थाउजेंड जल्दी से कर दो। फिर हम लोग अपने कारवां की शुरुआत करेंगे। इतने दिन तक क्वेश्चन पढ़े थे, आज हम लोग पूरा थ्योरी पढ़ेंगे। हमको ये अठारह हजार कर दो, फटाफट अठारह हजार कर दो, इसको एटीन थाउजेंड जल्दी से कर दो, जल्दी से कर दो। और हम देख रहे हैं, हम समझ रहे हैं, हम सुन रहे हैं, बस हमको ये बता दो जल्दी से। राम राम बाबा, बिल्कुल राम राम शिवम कुमार, हाँ है है सर, रोस्टर बॉय बिल्कुल है बाबा। इसको जल्दी से एटीन थाउजेंड करो, एटीन थाउजेंड जल्दी से करो, इसको सब्सक्राइब करो जल्दी से। आज मजा आएगा। हम सोचे ही हैं कि जब तक अठारह हजार होगा नहीं तब तक शुरू नहीं होगा, और तुम लोग कर दो, चाहे जैसे करना है वो तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है। एटीन थाउजेंड इसको पूरा, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जल्दी से फटाफट सारे आ जाओ, फटाफट आ जाओ। वो वो भीड़ चाहिए हमको, वही भीड़ चाहिए हमको, और उसी भीड़ पे होगी, उसी भीड़ पे होगी बाबा, उसी भीड़ पे होगी। और क्या बात है, तुम लोग ने कर दिया, बाबा की जाए। बिल्कुल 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 बिल्कुल, क्या बात है। और मेरे दोस्त, मेरे हमसफर, मेरे हमराही, हम लोग ने जैसा बोला था, हम लोग ने जैसा बोला था, और हम मैंने जैसा प्रॉमिस किया था कि अभी तक जो लेके चल रहे हैं, हम लोग जो लेके चल रहे थे, आपका क्या लेके चल रहा था, लेके क्या चल रहा था।
राम राम, आज है मेरा पढ़ाई करने का फर्स्ट डे। बिल्कुल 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 है, थोड़ा सा टेक्निकल इशू आ गया था। अब एक बार हमको श्योर कर दो मेरी वॉइस क्लियर हो रही हो, अब मेरी वॉइस आप लोग को जा रही हो हमको बता दो बाबा, मेरी वॉइस क्लियर जा रही हो हमको बता दो, मेरी वॉइस क्लियर है एक बार मैसेज करो, फटफट मैसेज करो, चला दो फिर से आज वही A K forty seven, A K forty seven चला दो। बिल्कुल महाकाल का भक्त हो गया बाबा, हो गया। तुम लोग का प्यार ऐसे ही बना रहे, मजा आता है हमको। एक बार हमको बता दो, बिल्कुल पार्टी बनेगी, बिल्कुल दिवाकर बिल्कुल पार्टी बनेगी है, आओ मिलो। आज आज नहीं, अभी तो शुरुआत है, आगे देख और होता है क्या, अभी तो बस शुरुआत है। हाँ बस हमको एक बार बता दो कि आवाज जा रही हो, आवाज जा रही हो, आवाज में कोई दिक्कत ना हो। ऑल क्लियर बाबा, ओके दिवाकर भाई, ओके सनी देओल महाकाल का भक्त, यस यस यस। फटाफट आ जाओ, शेयर करो, जितना शेयर करो, हमको वही भीड़ चाहिए बाबा, हमको वही भीड़ चाहिए जो भीड़ तुम लोग लाते हो मेरे क्लास में, जितना प्यार देते हो तुम लोग क्लास में, वही भीड़ चाहिए हमको, हमको वही भीड़ चाहिए। और तुम लोग लाएगा, हमको पता है, हमको पता है कि आप लोग लाइएगा उस भीड़ को, और बड़ा अच्छा लगता है। अब तो दो दो, अब तो दिन में दो दो बार आप लोग से हम मुंतजिब होंगे, मिलेंगे आप लोग से, यानी एक तुम्हारा एक से दो जो तुम्हारा पूरा थ्योरी रहेगा। <clears throat> इसका मतलब सर पार्टी नहीं दीजिएगा, बिल्कुल देंगे पार्टी बाबा, बिल्कुल देंगे पार्टी है। और एक शाम को रात में जो हमारा प्रीवियस ईयर वाला चल रहा है वो तो चलेगा ही चलेगा। अब इतना आ चुका है कि हम लोग शुरुआत कर सकते हैं, अब इतना आ चुका है मजेदार मजस, बिल्कुल अब हम लोग शुरुआत कर सकते हैं। आ जाओ अब इस क्लास की, इस क्लास की शुरुआत किया जाए। और एक बार परमिशन दे दो, जैसा कि मैं बोलता हूं कि जब तक तोड़ेगा नहीं तब तक छोड़ेगा नहीं। एक बेर एक बार हमको बता दो, उस्मा बिन लादेन बाबा के चरणों में प्रणाम, प्रणाम है तुमको, प्रणाम है तुम सारे लोगों को। एक बार हमको बता दो, एक बार परमिशन दे दो कि सर अब स्टार्ट किया जाए, मैं स्टार्ट करूंगा। हमको एक बार परमिशन दे दो कि स्टार्ट किया जाए। Are you ready, are you ready? हमको बता दो, हमको बता दो कि तैयार हो इस कारवां को पार करने के लिए। और बेटा जब तक तोड़ेगा नहीं तब तक छोड़ेगा नहीं, इसी चीज को सोच करके आना और इसी चीज को हम लोग लेकर के भी चलेंगे। एक बार परमिशन दे दो कि शुरुआत किया जाए, एक बार परमिशन दे दो। <clears throat> बिल्कुल टॉप पे ले जाना है सनी देओल, बिल्कुल है। एक बार हमको परमिशन दे दो कि अब शुरू किया जाए, एक बार परमिशन दे दो बाबा कि अब शुरू किया जाए। यस बाबा है, स्टार्ट किया जाए सर जी, बिल्कुल। Roji Singh, Kasak Arya, yes sir, okay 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 okay, Mahakal का भक्त, okay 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 okay, start start now, बिल्कुल।
ओके ओके, अब एक क्वेश्चन आता है, ये जो दिख रहा है इतिहास, ये जो इतिहास दिख रहा है, ये जो history दिख रहा है, यदि मैं पूछूं तुमसे कि ये history क्या है, हम लोग बड़ा मस्त से पढ़ेंगे, हमको बस कंसंट्रेट होके आप लोग सुनिएगा, हमको बस कंसंट्रेट होके सुनिएगा, मस्त लगेगा, पूरा मजा भी आ जाएगा। ब्लैक टी शर्ट में फुल स्मार्ट लग रहे हैं सर, thank you मेरे दोस्त हैं। अब क्वेश्चन आता है कि ये history क्या है, यानी ये इतिहास क्या है, ये what is history, ये इतिहास क्या है, ये इतिहास क्या है। संधि विच्छेद बनाया होगा, संधि विच्छेद बनाया होगा, विद्यालय विद्या जोरालय बनाया होगा संधि विच्छेद। इतिहास का भी एक संधि विच्छेद है, इति जोर इति जोर हा जोर आस, इतिहास। यानी इसका मतलब हुआ कि ऐसा निश्चित रूप से हुआ है। मेरे दोस्त ये अतीत का बात करता है, ये पास्ट का बात करता है। इसका मतलब ही होता है कि ऐसा ऐसा निश्चित रूप से हुआ है, ऐसा निश्चित रूप से हुआ है, बिल्कुल हुआ है। और ये अतीत की बात करती है। यहां अतीत का कहने का मतलब है किसी देश के, किसी राष्ट्र के अतीत का, यानी वहां के कल्चर को, वहां क्या हुआ था, नहीं हुआ था, यानी उसके सभ्यता को बताना ही किसी राष्ट्र का, किसी देश का, उस स्थान का वही इतिहास कहलाता है। यही इतिहास है तुम्हारा इतिहास, यानी उसके पिता यानी हेरोडोटस को बोला जाता है तुम्हारा इतिहास। क्लियर है? अब क्वेश्चन आता है कि इतिहास के बारे में जो हम लोग जानते हैं, ये जो इतिहास के बारे में हम लोग जानते हैं, यानी history के बारे में हम लोग जानते हैं, इसके कुछ स्रोत हैं क्या, इसके क्या सोर्स है तुम्हारा जिससे पता चलता है? इसके बहुत सारे स्रोत हो सकते हैं। यदि हम इतिहास के स्रोत के बारे में पता करें, स्रोत के बारे में पता करें कि सोर्स क्या है इतिहास को जानने का, तो स्रोत दो टाइप से हो सकता है। स्रोत दो टाइप से हो सकता है। एक तुम्हारा हो सकता है आर्कियोलॉजिकल, यानी कुछ मिला होगा वहां से तब पता चला होगा, ठीक है। एक होता है लिटरेचर, यानी तुम्हारा साहित्य। क्या जिस जमाने का हम बात कर रहे हैं उस जमाने के कुछ चीज मिले हैं क्या? हो सकता है पुरातात्विक चीज हो, हो सकता है वहां से कोई मृदभांड मिला हो, कोई बर्तन मिला हो, कोई ऐसा एलिमेंट मिला हो, सबका अपना अपना कुछ है। या हो सकता है उस सभ्यता के बारे में इतिहास बताता हो, कोई साहित्य लिखा हो। तो तुम्हारा इतिहास को हम लोग दो तरीके से जान सकते हैं। जिस सभ्यता के बारे में बात कर रहे हैं, जिस संस्कृति के बारे में बात कर रहे हैं मेरे दोस्त, उसको दो चीज से हम लोग पहचान सकते हैं। या तो उसको हम पुरातात्विक चीज से जानेंगे, या तो हम उसको आर्कियोलॉजिकल चीज से जानेंगे, या तो तुम्हारा उसका हम साहित्य के चीज से जानेंगे।
पुरातात्विक का मतलब हो गया कुछ मिलना। इंडस सिविलाइजेशन, सिंधु सभ्यता को जब खोदा गया हड़प्पा को, तो वहां से बहुत कुछ मिले। कालीबंगा सब खोजा गया तो वहां बहुत सारे चूड़ी मिली, तो वो आर्कियोलॉजिकल हो गया, यानी वो पुरातात्विक चीज हो गया, यानी वो मिला। एक होता है कि आर्कियोलॉजिकल के साथ साथ साहित्य भी मिलता है, साहित्य के नाम पे भी तुम्हारा मिलता है कि हाँ ये गुप्त वंश का है। इंडिका को मेगास्थनीज ने लिखा और इंडिका मौर्य वंश के बारे में बताता है, ये साहित्य हो गया। अर्थशास्त्र को चाणक्य ने लिखा और अर्थशास्त्र चंद्रगुप्त मौर्य से संबंधित है, यानी मगध महाजनपद से संबंधित है। तो जो एक सामान मिल रहा है वो पुरातात्विक चीज हो गया, और जो साहित्य मिल रहा है वो तुम्हारा स्रोत मिल गया तुम्हारा, और उससे पता चलता है कि इतिहास में ऐसा कुछ हुआ है। मैंने बोला कि मैंने खाया, क्या प्रूफ है? साइंस, इतिहास भी एक साइंस है, इतिहास भी एक विज्ञान, और विज्ञान कहता है प्रूफ दो, हमको प्रूफ चाहिए, हमको एविडेंस दो, और ये एविडेंस देता है। और एविडेंस देने का इतिहास का दो तरीका है, एक पुरातात्विक है, दूसरा साहित्य है। इससे पता चलता है कि हाँ हुआ है, ऐसा ऐसा हुआ है। इंडिका को लिखा है मेगास्थनीज ने, मुद्रा राक्षस को लिखा है विशाख दत्त ने, और उसमें जो चीज लिखा हुआ है ऐसा हुआ होगा। कार्बन डेटिंग से पता करते हो ना, सी फोर्टीन से कार्बन डेटिंग से पता करते हो कि इस चीज का उम्र इतना लंबा है, पता करते हो ना। तो एक किसी चीज का पता लगाना और एक उसी चीज से साहित्य का पता लगाना, और दो चीज से हम लोग पता लगा सकते हैं कि इतिहास जो है तुम्हारा, यदि हम बोले हैं कि इतिहास का मतलब हुआ कि ऐसा निश्चित रूप से हुआ है, तो बिल्कुल हुआ है, और उसको दो चीज से हम जान सकते हैं, एक पुरातात्विक से और दूसरा साहित्य से। पुरातात्विक में हम बहुत कुछ ले सकते हैं, सिक्का ले सकते हैं, सिक्का ले सकते हैं। समुद्रगुप्त का सिक्का मिला, बीना बजाते हुए मिला, इसका मतलब समुद्र एक सिक्का मिला, उसमें एक राजा बीना बजा रहा है और उसका नाम ही रख दिया कविराज। समुद्रगुप्त ने अपना उपाधि लिया, यानी उस सिक्का में दिखाया गया कि एक राजा जो है बीना बजा रहा है, इसका मतलब वो पुरातात्विक चीज हो गया, वो मिला है, सिक्का से पता चल सकता है। कोई चीज मिला है, मृदभांड मिला है, उससे पता चल सकता है। कोई पिलर मिला है, अशोक का स्तंभ लेख मिला है, शिलालेख मिला है, उससे पता चल सकता है। और साहित्य में बहुत कुछ हो सकता है। जो तुम्हारा यात्री लोग आए, वो लोग जो भी लिखा वो तुम्हारा, जैसे फाहियान आया उसने अपना किताब लिखा, वेनसोंग आए उसने अपना किताब लिखा। अंग्रेज तो बड़ा तेज था, अंग्रेज बड़ा तेज था। और यदि हम तुमसे बोले कि एक ओरिजिनली यदि हम बताए तुम्हारा इतिहास की जो लेखन परंपरा है, इतिहास की जो लेखन परंपरा है वो सत्रह सौ चौरासी में, सत्रह सौ चौरासी में एक सोसाइटी बनी बंगाल में, एक सोसाइटी बनी बंगाल में तुम्हारा सत्रह सौ चौरासी में। क्या तुम लोग कोई बता सकते हो वो कौन सा सोसाइटी था तुम्हारा?
कौन सा सोसाइटी था तुम्हारा, हमको बता सकते हो? बंगाल में जो बनी थी सोसाइटी, एक बार हम देखना चाहते हैं कि किसको किसको आ रहा है। सत्रह सौ चौरासी में जो बंगाल में सोसाइटी बना था, उस सोसाइटी का नाम बता दो तुम्हारा हमको। एक बार आंसर जल्दी से कमेंट करो, हम वेट कर रहे हैं कि हमको बताओ कि सत्रह सौ चौरासी में तुम्हारा बंगाल में एक सोसाइटी बनी थी, उस सोसाइटी का नाम क्या था? उस सोसाइटी का नाम बता दो हमको। Asiatic Society of Bengal, very good. सत्रह सौ चौरासी में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल बना। और विलियम जोन्स ना, कौन था तुम्हारा? विलियम जोन्स था, विलियम जोन्स, विलियम जोन्स। ये एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल जो है ये बनाया ही गया था हिंदू जितने भी धार्मिक ग्रंथ है, हिंदू धार्मिक ग्रंथ जितने भी है उसको एक साथ, यानी एक सजाने का, एक ऑर्डर बाय सजाने का, और यहां से इतिहास की लेखन की परंपरा शुरुआत हुई। अंग्रेज बड़ी तेज था, अंग्रेज हमारे माथा के साथ गेम खेलता है। तुम अभी बोलते हो ना कि तुम लोग आजाद हो, नहीं हो आजाद, तुम लोग फिजिकली आजाद हो, मेंटली आजाद अभी भी नहीं हो, तुम्हारे माथे के साथ गेम खेलता है। अभी कोई भारतीय रिसर्चर कह दे कि ये दिन नहीं रात है, बोलेगा पक्का सस्ता नशा करके आया है, साला कुछ ड्राई नशा करके आया और बोल रहा है कि ये दिन नहीं रात है, ये दिन है। और वहीं कोई अंग्रेज रिसर्चर आएगा कि बोलेगा कि ये दिन नहीं रात है, तो कहीं ना कहीं हम लोग सोचने लगते हैं, वाई, कहीं ना कहीं भारतीयों के मन में आने लगता है कि लगता है कि अंग्रेज जो कह रहा है सही लग रहा है। ऐसा मेंटलिटी मेरे दोस्त लोग ने बना दिया है हम लोग का। भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त, क्यों कहे हम भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त? भारत का शेक्सपियर कालिदास क्यों कहे हम? क्योंकि अंग्रेजों ने बताया तुमको, अंग्रेजों ने तुम्हारे माथा पे ऐसा छवि छोड़ा कि तुम्हारा सभ्यता जो है वो पश्चिमी देशों के सभ्यता के बाद का सभ्यता है, जबकि उसके सभ्यता से कई पहले हम लोग का सभ्यता आया हुआ है। इसका सबसे बड़ा कारण हम बताते हैं, इतिहास का जो लेखन हुआ, history जो लेखन हुआ, history को जो लिखा, जेम्स मिल आया, एक एक जेम्स मिल था, पढ़ेगा history में, एन सी ई आर टी में, एक जेम्स जेम्स मिल था अठारह सौ छह के करीब, अठारह सौ छह और दस के अठारह के बीच में तुम्हारा, उसने भारत के इतिहास को तीन खंडों में बांटा, तीन खंडों में बांटा। एक खंड बोला हिंदू काल है, एक खंड हिंदू काल बोल बेटा, क्वेश्चन आया हुआ है कि किस इतिहासकार ने इतिहास को तीन खंड में बांटा, हिंदू काल, मुस्लिम काल और आधुनिक काल, तो जेम्स मिल था। हिंदू काल, मुस्लिम काल और आधुनिक काल, आधुनिक काल इसमें इतना गंदा मजाक उड़ाया है हिंदू काल का कि बता नहीं सकते। हिंदू काल का बहुत मजाक उड़ाया, बोला सबसे घटिया, ये बोला ये देश तो नाग और सपेरों वाला देश है, ये देश ऐसा है कि भूत प्रेतों का पूजा करने वाला देश है, ये देश सभ्य नहीं हो सकता, ये देश सभ्य के नाम पे असभ्य है। और हम लोग बेवकूफ, हम लोग उसको मानते रहे, हाँ, बिल्कुल सही बोल रहा है यार ये जो बोल रहा है, क्योंकि अंग्रेज है ना, ये जेम्स मिल अंग्रेज है, इसने लिखा है भारत के इतिहास को तीन पार्ट में बांटा है इसने, और हमको लगता है कि नहीं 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 नहीं, he was right, वो सही था, उसने जो भी बोला सही था, और उसी के इतिहास को हम लोग पढ़ते हैं। एक स्मिथ महोदय थे, उसने एक बुक लिखा अर्ली history ऑफ इंडिया, और अर्ली हिस्ट्री ऑफ इंडिया में बोला कि सिकंदर जो है वो तुम्हारा हिमालय से लेकर के हिमालय से लेकर के समुद्र यानी कन्याकुमारी तक आक्रमण किया, कि जबकि हम लोग पढ़ते हैं सिकंदर तो तुम्हारा झेलम नदी के पास रह के रावी नदी को क्रॉस भी नहीं कर पाया। यानी हिंदू काल को इतना गंदा दर्शाया गया है, मुस्लिम मुस्लिम काल को अच्छा दर्शाया है, आधुनिक काल को अच्छा दर्शाया है, लेकिन हिंदू काल को बड़ा, जिसको एंशिएंट history कहते हो, जिसको प्राचीन इतिहास कहते हो, अरे वो वो आर्यभट्ट जिसने जीरो दिखाया, वो आर्यभट्ट जिसने ये बता रहा है कि तुम्हारा जिस वस्तु का घनत्व ज्यादा होगा उसका गुरुत्वाकर्षण ज्यादा होगा। पृथ्वी पहले क्या मानता था कि पृथ्वी केंद्र में है और पृथ्वी के चारों ओर सूर्य घूम रहे, बोला गलत है, सूर्य का घनत्व ज्यादा है तो सूर्य का घनत्व डेंसिटी ज्यादा है तो सूर्य का ग्रेविटेशनल भी ज्यादा होगा, और सूर्य केंद्र में है और पृथ्वी उसके चारों ओर चक्कर काट रही। बोला हाँ आप सही बोल रहे हैं। और वो वैसे महान व्यक्तियों के इतिहास को, वैसे महान सभ्यता के इतिहास को अंग्रेजों ने बोला ना ना ये बहुत घटिया इतिहास है, बोला मार के कनपट्टा झाड़ दे तो हार हम, बड़ा फालतू बात है, वो लोग ने ऐसा ही बोला। कालिदास, वराहमिहिर, एक पर एक तुम्हारा आया, एक पर एक तुम्हारा आया। उसके दरबार में चंद्रगुप्त द्वितीय का नाम सुना होगा, उसके दरबार में रहा। वराहमिहिर ऐसा तुम्हारा बोला चंद्रगुप्त द्वितीय कि तुम्हारा बेटा इस दिन इस समय में मर जाएगा, मर गया। ऐसा हमारा इतिहास है। हम लोग ने साइंस पे बहुत ध्यान दिया, प्राचीन इतिहास, हमारा इतिहास तो इसमें गड़बड़ाया। खैर इतिहास को तीन खंड में बांटे हम लोग, और इसी को बेसिकली कहा जाता है तुम्हारा, यदि इसी को बात हम करें, इतिहास का बात करें हम, तो इसी इतिहास को बेसिकली तीन खंड में बांटा जाता है बाबा। एक तुम्हारा एंशिएंट history यानी प्राचीन इतिहास, दूसरा तुम्हारा मिडेवल history यानी मध्यकालीन भारत, और तीसरा तुम्हारा मॉडर्न history यानी आधुनिक इतिहास यानी आधुनिक भारत।
यदि हम क्वेश्चन से देखें, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें बेटा, यदि हम तुम्हारा बोले कि एंशिएंट history है, दूसरा मिडाइवल history है और तीसरा मॉडर्न history है, तो हम यदि तीनों को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन आता है तुम्हारा मॉडर्न history में आता है। ध्यान से समझना मेरे बात को। हम लोग यही नहीं समझ आते हैं तुम्हारा, हम लोग यही नहीं समझ आता है कि क्या पढ़ना है और कैसे पढ़ना है। एग्जाम इसलिए नहीं निकलता है हम लोग को। हम लोग को स्कॉलर नहीं बनना है, हम लोग को एग्जाम क्वालिफाई करना है। और यही दोनों चीज हम लोग नहीं समझते हैं, क्या पढ़ना है, व्हाट, क्या पढ़ना है और कैसे पढ़ना है। यही दोनों टर्म जिस दिन सब समझ गया, समझ आ गया, समझो उसका रिजल्ट होना स्टार्ट हो गया। बैठ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, दस घंटा पंद्रह घंटा पढ़ रहे हैं, भाई साहब क्वेश्चन आ ही नहीं रहा है, क्योंकि हम लोग सिलेबस देखते ही नहीं अच्छा से। अब सिलेबस देखेगा तो दोनों पता चल जाएगा क्या पढ़ना है और कैसे पढ़ना है। और आर्ट्स सेक्शन में यदि एग्जाम में किसी सब्जेक्ट से, किसी पेपर से ज्यादा क्वेश्चन आता है तो वो history है, सबसे ज्यादा क्वेश्चन आता है। और खास करके बिहार वाला, आप, आप लोग बिहार एसएससी के हो और बिहार वाले में ज्यादातर ऐसा रहता है मेरे दोस्त, समझना मेरे बात को, ऐसा रहता है। बिहार वाला कोई भी निकाल के दिखा दो, कोई भी एग्जाम निकाल के दिखा दो, उसमें history का सेक्शन जो रहेगा वो ज्यादा रहता है। जय हिंद सईद अनवर, उसमें history का ज्यादा क्वेश्चन रहता है। तो हम लोग पढ़ते तो हैं लेकिन कैसे पढ़ना है और क्या पढ़ना है हम लोग को आइडिया ही नहीं रहता। इसी को तो सुधारना है, इसी चीज को सुधारना है, ठीक है। तो देखोगे कि सबसे ज्यादा जो एग्जाम में क्वेश्चन आता है वो मॉडर्न history से आता है। ये मॉडर्न history से सबसे ज्यादा क्वेश्चन। आज से दो तीन साल तक ट्रेंडिंग चल रहा था कि मिडाइवल history से क्वेश्चन नहीं आता था। यदि हम बोले कि पंद्रह क्वेश्चन आ रहा है, पंद्रह क्वेश्चन टोटली आ रहा है, तो पक्का है कि दस से दस क्वेश्चन तुम्हारा मॉडर्न history से आता था। पांच क्वेश्चन जो है उसमें दो तीन क्वेश्चन एंशिएंट history ले लो और दो क्वेश्चन मिडाइवल ले लो। अब लेकिन थोड़ा सा चेंज हुआ है। अब थोड़ा सा चेंज ये हुआ है कि तुम्हारा इसमें चेंज ये हुआ कि तुम्हारा ये जो पहले मिडाइवल history से क्वेश्चन कम आता था, अब इसके वेटेज बढ़ गया, अब इसका क्वेश्चन आता है, ज्यादा क्वेश्चन आता है। अब तुम दोनों को, ये दोनों को लेके चलो, लेकिन ध्यान में रखना इसको तुम ऑलवेज ज्यादा करके लेके चलना, क्योंकि क्वेश्चन मॉडर्न history से ही ज्यादा आता है, ऐसा होता है। इस, और इसलिए हम लोग ने सोचा है कि हम लोग जो तैयारी करेंगे, हम लोग जो पढ़ेंगे, हम लोग पढ़ेंगे सबसे पहले मॉडर्न history को, ठीक है। एस एस एम में भी क्या, सारे में, सारे में बाबा, सारे में, ठीक है। अब देखो मेरे दोस्त, अब हम लोग शुरुआत करते हैं history से, यानी मॉडर्न history से शुरुआत करते हैं। अब तुम देखो कहां से, अभी जो हम अभी समझाए थे वही लिखा हुआ है, एक एक करके हम लोग सारे टॉपिक पढ़ेंगे, ठीक है। और पहला टॉपिक आप लोग को दिख रहा होगा, कॉपी और पेन लेके बैठना मेरे दोस्त, कॉपी और पेन लेके बैठना। पहला टॉपिक दिख रहा होगा यूरोपियन कंपनी का आगमन, arrival European company in India.
ये मैप दिख रहा होगा कुछ मेरे सामने, एक मैप देखो, मैप में नजर आ रहा होगा कि ये तुम्हारा साउथ अमेरिका है, ये तुम्हारा ये साउथ अमेरिका है, ये तुम्हारा नॉर्थ अमेरिका है, ये तुम्हारा अफ्रीका महादेश है, ये ऑस्ट्रेलिया महादेश है, यहाँ पे एक माउंटेन है यूराल वाला, इधर तुम्हारा एशिया, इधर तुम्हारा यूरोप, ये अपना, ये जो छोटा सा दिख रहे हो ये अपना इंडिया, ये अपना इंडिया, इंडिया। ये जो तुम दिख रहे हो ये वाला, ये अटलांटिक ओशियन है। कई बार क्वेश्चन आया है ज्योग्राफी में कि कौन सा महासागर ऐसा आकार का बनाता है, तो अटलांटिक महासागर। ये तुम्हारा हिंद महासागर, ये तुम्हारा पैसिफिक ओशियन यानी प्रशांत महासागर, ये भी तुम्हारा प्रशांत महासागर। ऐसे ना ग्लोब होता है, ऐसे ग्लोब होता है, ठीक है। अब देखो मेरा दोस्त, मेरा समझना मेरे बात को। अब ये क्वेश्चन तुम्हारे मन में आना चाहिए कि यूरोपियन कंपनी का आगमन, ये यूरोपियन कंपनी आया क्यों भारत, क्या उसको जरूरत पड़ गई यूरोपियन कंपनी का आने का? तुम कहीं पे जा रहे हो तो कोई कारण तो कारण होगा ना कि क्यों, वाई, क्यों जा रहे हो, कुछ तो कारण होगा। तैयार होके शाम में जाते हो तो दो ही तीन कारण होगा, या तो चाय पीने के लिए जा रहा होगा, या तो किसी को देखने के लिए जा रहा होगा कि कोई मिल जाए देख ले शाम में, नैन सुख पा ले। तो तैयार होके जाते हो तो कुछ कारण रहता है। तो सेम ये लोग जो आ रहा है इसका कुछ कारण था, क्या कारण था अभी समझो। पहला क्वेश्चन यही आना चाहिए मन में कि हमको क्या सर यू पी एस सी में भी, हाँ बिल्कुल सारे में, सारे में पूछता है बाबा। एक क्वेश्चन मन में आना चाहिए कि ये लोग जो यूरोपियन कंपनी जो भारत आया, ये यूरोपियन कंपनी जो भारत आया वो या ईस्ट एशिया आया, क्यों आया, क्या कारण था, नहीं कारण था, हमको बता, समझाओ। आया तो आया, क्यों आया, समझना मेरे दोस्त, क्यों आया। ये अरेबियन कंट्री है, ये अरब देश सब है, ये सारे अरब देश है। अरब देश का व्यापार पे एक आधिपत्य हुआ करता था। छठी शताब्दी से ही बात कर रहे हैं, सिक्स सेंचुरी से ही बात कर रहे हैं। और बताया जाता है कि अरेबियन कंट्री भारत से सामान खरीदता था और यूरोप में जाके बेचता था। ऐसा चलते रहता था, ऐसा चलते रहता था। एक मोनोपोली बनाया हुआ था, एक एकाधिकार बनाया हुआ था व्यापार पे। और ये जो तुम्हारा अरेबियन कंट्री भारत या ईस्ट एशिया से सामान खरीद के यूरोप भेजता था, यूरोप में डिमांड थी दो चीज की ज्यादा, एक कपड़े की और दूसरे मसाले की। क्योंकि यूरोप एक ठंडा प्रदेश है और ठंडा प्रदेश जो है वहां पे कोई कोई चीज का मांग बहुत ज्यादा होता है।
ठंडा वाला। कभी सोचे हो कि क्रिश्चियन धर्म में, ईसाई धर्म में, वो देखा होगा चर्च जाओ कभी अल्कोहल चढ़ता है, वो जो चर्च में जाओ तो अल्कोहल लेके जाया जाता है, चढ़ाया जाता है। कभी सोचे हो कि ये चर्च का ये अल्कोहल से क्या लेना देना है? लेना देना है, यही तो हम लोग नहीं समझते। हम लोग कारण क्या है इसके पीछे नहीं समझते। यूरोप एक ठंडा प्रदेश है और ठंडा प्रदेश में बॉडी को टेम्परेचर में लाने के लिए दो चीज बहुत जरूरी है, एक तुम्हारा रेड वाइन, एक तुम्हारा रेड मीट। वाइन पीना ताकि बॉडी टेम्परेचर यानी उतना जितना रहता है उतना रहे, कम से कम उतना रहे। अब सारे लोग तो पिएंगे नहीं, सारे लोग थोड़ी पिएंगे। क्रिश्चियन ने बोला कि ऐसा करो कि इसको धर्म में डाल दो, यानी जीसस को जो है वो अल्कोहल चढ़ता है और सारे लोग अपने आप पीने लगेंगे। अल्कोहल को धर्म से जोड़ दिया, धर्म से ऐड कर दिया। शादी वादी होता है ना, ग्लास में डाले चीयर्स। इसका मतलब ये चीयर्स जो हो रहा है ना बेटा, ये जो पैक पे पैक बन रही है ना, इसका कारण जो है वहां का धर्म है, वहां का धर्म है। और धर्म तुम्हारे समाज के अनुसार बनेगा, तुम्हारे संस्कृति के अनुसार बनेगा। एक बात समझ लेना, धर्म और भाषा ये दो चीज ऐसा है कि आदमी मरने के लिए भी तैयार हो जाता है और मारने के लिए भी तैयार हो जाता, और ये तुम्हारे संस्कृति पे डिपेंड करता है। यूरोप एक ठंडा प्रदेश है, वहां चाहिए तो बोला कि सब तो नहीं पिएगा, ऐसा करो धर्म से जोड़ देगा तो सब पिएगा, सब जोड़ दिया, सब पी रहा है। पीना वहां गुनाह नहीं है, कोई गुनाह नहीं, वहां पीता है, आराम से पीता है। और रेड मीट खाएगा, रेड मीट खाएगा। और मीट को ताजा रखने के लिए मसाले की जरूरत बहुत ज्यादा होती है। और एक ठंडा प्रदेश में मसाला कभी उग सकता है क्या? बर्फ में तुम एग्रीकल्चर कर सकते हो। एक ठंडा प्रदेश में हर चीज का अपना अपना एक क्लाइमेट होता है। अब बिहार में बोलेगा कि चाय हो जाए, बिहार में बोलेगा कि सेब हो जाए, नहीं, बिहार का क्लाइमेट वैसा है ही नहीं जो सेब होगा। सेब हिमाचल में ही होगा, कश्मीर में ही होगा, चाय असम में ही होगा, दार्जिलिंग में ही होगा। बिहार धान में आगे रहेगा क्योंकि धान का क्लाइमेट बिहार वाला जैसा है, धान को चाहिए पानी, बिहार में खूब पानी है। हर चीज का खेती, कोई भी चीज क्लाइमेट पे डिपेंड करता है। और यूरोप को दोनों चीज की मांग ज्यादा थी, मसाला होता नहीं था। तो ये मसाले और कपड़े का जो तुम्हारा था, ये मांग पूरा कौन करता था? तो ईस्टर्न एशिया। और ईस्टर्न एशिया में खास करके भारत। भारत खुद सामान नहीं बेचता था, अरेबियन कंट्री भारत से सामान खरीदता था और यूरोप जाके बेच देता था। और उस समय सी रूट से व्यापार नहीं होता था, समुद्री रास्ते से व्यापार नहीं होती थी ज्यादा मेरे बच्चे। उस समय लैंड रूट से होती थी, जमीनी स्तर से ज्यादातर व्यापार होता था, क्योंकि वो कंपास था ही नहीं। समुद्र कोई तालाब नहीं है कि बीच तालाब में चल गए और ई पार ऊ पार दिख रहा है, समुद्र है भाई, खेल नहीं है वो। और उसको डायरेक्शन दिखाने के लिए चाहिए ना, कोई नॉर्थ है, कोई साउथ है, कोई ईस्ट है, कोई वेस्ट है, वो डायरेक्शन उस समय था ही नहीं। तो इसलिए व्यापार जो होती थी वो समुद्री रास्ते से ना होकर के जमीनी रास्ते से हुआ करती थी।
अरब क्या करता था, यहां से सामान खरीदा और यूरोप में जाके बेच दिया। इससे तीनों का फायदा हो रहा है, भारत का सामान बिक रहा है, यूरोप का डिमांड पूरा हो रहा है, और अरेबियन अपना बेनिफिट, अपना पैसा कमा रहा है, बढ़िया पैसा कमा रहा है। पावरफुल हो चुका था अरेबियन कंट्री। एक देश का नाम सुना होगा, तुर्की का नाम सुना होगा। वो पूरा एरिया जो था वो एशिया माइनर के नाम से जाना जाता था। तुर्की बोला कि है हो कि हमरे एरिया से तुम जाता है व्यापार करने के लिए और हमको एक रुपया नहीं दिया, नहीं देता है तुम। करीब छह सौ साल तक, आठ सौ, छह सौ, आठ सौ साल तक करीब करीब पूरा पैसा बम्फर कमाया तुम्हारा। एक दिन तुर्की बोला कि साला ये हमर एरिया से व्यापार करता है, ये मेरे एरिया से व्यापार करता है, ये मेरे एरिया से जाता है और हमको टैक्स नहीं देता, एक रुपया भी टैक्स नहीं देता है। तुर्की बोला अरबियन का ही सुन, मेरे एरिया से व्यापार करेगा तुमको टैक्स देना पड़ेगा। अरब के पास पैसा बहुत ज्यादा था और समाज का ये रीति है बेटा, जिसके पास पैसा ज्यादा वो अपने आप को ज्यादा पावरफुल समझता है। ऐसा है कि नहीं हमको बताना, अपने मन में सोचना कि समाज में ऐसा है कि नहीं है। जिसके पास ज्यादा पैसा रहता है वो समझता है कि हाँ I am the powerful. तुर्की तुर्की ने बोला कि हम अपने एरिया से नहीं देंगे। बोला कैसे नहीं देगा, जाने के लिए करेंगे, व्यापार करेंगे। बोला फरियाले। तुर्की को लग डर लग रहा था, चूंकि बेचारा है, बोला डर लग रहा था, लेकिन अरेबियन चलो जीतेंगे, पैसा बहुत ज्यादा। चौदह सौ तिरपन में, कब? चौदह सौ तिरपन में दोनों के बीच में युद्ध होती है। अब तुर्की को जो लग रहा था कि हम कमजोर है, हम हार जाएंगे, और अरेबियन को जो लग रहा था कि हम सबसे ज्यादा मजबूत है, हम हरा देंगे, इस युद्ध का परिणाम उल्टा होता है मेरे दोस्त। बात हो गई वो तुम्हारा जिम्बाब्वे और पाकिस्तान वाला मैच का, कि पाकिस्तान को लगा जिम्बाब्वे कमजोर है, हम तो हराइए देंगे, और जिम्बाब्वे को यह डर लग रहा था कि हम तो कमजोर है पाकिस्तान से, हम हार ही जाएंगे। लेकिन इसका रिजल्ट उल्टा हुआ, पाकिस्तान हार गया, जिम्बाब्वे जीत गया। तो सेम चीज यहां पे भी हुआ। ये जो चौदह सौ तिरपन की युद्ध थी उसमें जीत हुई तुम्हारा एशिया माइनर वाले इलाके में, जीत गया। अब बेटा जीत गलो तो समझ ले, और द जोश तो हाई सर। बोला कि अब हम अपने एरिया से तुमको नहीं देंगे करने के लिए व्यापार। अरेबियन हारा हुआ था, कुछ कर भी नहीं सकता है वो। बोला अच्छा कोई दिक्कत नहीं। अब बोलोगे कि इससे यूरोप को क्या लेना देना है? यूरोप को लेना देना है। यूरोप का डिमांड पूरा कौन करता था? अरेबियन ना। और अरेबियन का ही रास्ता रोक दिया, बोला कि अब तुम नहीं जा सकते हो, और तुम नहीं जा सकते हो तो अब उसका डिमांड पूरा कौन करेगा? भाई खलबली मच गई पूरा यूरोप में।
इकोनॉमिक्स का एक चैप्टर पढ़ा होगा, इकोनॉमिक्स में एक, एक चैप्टर पढ़ा होगा, चैप्टर का नाम क्या है? इन्फ्लेशन, मुद्रास्फीति। मुद्रास्फीति क्या होती है? जब डिमांड बढ़ जाता है और सप्लाई कम हो जाता है, यानी मांग बढ़ गया और आपूर्ति कम हो गई तो मुद्रास्फीति पैदा होती है। मुद्रास्फीति का मतलब महंगाई पैदा होती है। अब यूरोप में डिमांड बढ़ रहा है, डिमांड सप्लाई हो ही नहीं रहा है, क्योंकि सप्लाई तो अरेबियन करता था, अरेबियन का रास्ते बंद कर दिया। भाई साहब देखो, लोकतंत्र हो या राजतंत्र, जनता किसी का नहीं। जनता को ज्यादा सताओगे तो जनता रोड पे उतरेगा। पूरा यूरोप जो है वो रोड पे उतर गया, अपना हक मांगने लगा, मेरी मांगे पूरी करो, मतलब दो मुक्का मारेंगे नाच के गिरोगे, मेरी मांगे पूरी करो। अब सारा बौखलार है कि साला हम करें तो करें क्या, इसके पीछे हम क्या कर सकते हैं। और ये सोचोगे कि यूरोप के देश इससे एशिया वाले, एशिया माइनर वाले से पंगा ले लेगा, ना ना, सोच भी नहीं रहा है वो। अभी जीत ले है, अरेबियन को पटका दिया है, तो तुरंत में जो जीत जाता है उससे थोड़ा होश हवास में बात किया जाता है। ब्रिटेन वाला पंगा भी नहीं लेना चाहता था, यूरोप वाला कोई, यूरोप का कोई भी देश पंगा भी नहीं लेना चाहता था। अब लेकिन वहां मांग मांग डिमांड खूब ज्यादा हो रही है, रोड उतर रहे हैं लोग, रोड पे उतर रहे हैं, हम मेरी मांगे पूरी करो चाहे जैसे हो, हमको चाहिए अपना। हम जो मसाले मंगा रहे थे, हम जो कपड़े मंगा रहे थे, हमको किसी भी तरह पैसा दो, हमको नहीं लेना देना, हमको कपड़ा दो, हमको मसाला दो। पूरा यूरोप जो है वो तहस नहस हो रही है। अब क्या होगा इसमें, इसमें होगा क्या अब इसके बाद? अब समझना मेरे बात को, ये जो यूरोप में इतने सारे देश है, ये देश अब क्या करेगा जब उसका सारा डिमांड ही नहीं पूरा हो रहा है तो क्या करेगा मेरे दोस्त? पहला देश निकलता है उसमें से और उसी को कहते हैं पुर्तगाली। कौन कहते हैं? पुर्तगाली कहते हैं। पहला देश पुर्तगाल। चौदह सौ तिरपन में ये लड़ाई हुआ, समझना मेरे दोस्त, चौदह सौ तिरपन में ये लड़ाई हुआ, अभी बताए ना। और चौदह सौ चौवन में चौदह सौ चौवन में पुर्तगाल का एक राजकुमार बना जिसका नाम था चार्ल्स फर्स्ट। चार्ल्स फर्स्ट का एक ही एम था कि कैसे व्यापार किया जाए पूर्वी एशिया से, जिसमें इंक्लूड है भारत भी, कैसे व्यापार किया जाए। How could be possible, ये कैसे पॉसिबल हो सकता है, कैसे व्यापार करे, क्योंकि उस समय साइंस उतना डेवलप नहीं हुआ है मेरे दोस्त। उस समय यूरोप में भी उतना साइंस डेवलप नहीं हुआ है, धीरे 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 साइंस डेवलप होना स्टार्ट हो जाता है। समझ आ रहा है? अच्छा, हमको एक बार मैसेज करो कि यहां तक जितना हम समझाएं समझ आ रहा है आप लोग को। एक बार फटाफट हमको कर दो तो, एक बार फटाफट हमको एक दो कि अभी तक जितना समझाएं उतना समझ आ रहा हो आप लोग को, एक बार फटाफट से करो हमको।
और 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 बढ़ाओ, और बढ़ाओ, सारे आदमी, सारे आदमी। ठीक है मेरे दोस्त, आ रहा है, मुझे पता है कि समझ आ रहा है। अब समझो मेरे बात को। अब सुनो, हमने क्या बताया कि चार्ल्स फर्स्ट बना चौदह सौ चौवन में पुर्तगाल का। अब इसके मन में यही सता रहा है कि अब भाई साहब हम व्यापार करें तो करें क्या, क्या करें नहीं करें, कुछ तो होना चाहिए। सदियां बीतते जाती है, दशकों बीत जाती है, दशकों बीत जाती है, को समझ नहीं आ रहा है तो करे तो करे क्या। देखा होगा राजा सबका, जो जिस समय राजतंत्र होता था, यहाँ राजा बैठा हुआ है, नीचे में एक बड़ा सा कतार लगा हुआ रहता था कुर्सी का। एक पीछे से हाथ उठाया, बोला हमरा भेज, हम जबो हम जबो व्यापार करे, हमरा भेज। बोला नाम? बोला बार्थोलामा डियाज। क्या नाम था? बार्थोलामा डियाज। बोला चल जाएगा? बोला बिल्कुल हम चल जाएंगे, हमको भेजो, तुमको व्यापार करना, हम जाएंगे। बोला पगला नहीं गया। बोला भेजो तो, नहीं जाएंगे तब ना। और चौदह सौ अट्ठासी में चौदह सौ अट्ठासी में एक बंदा था जिसका नाम था बार्थोलामा डियाज, वो तुम्हारा भारत की खोज के लिए निकलता है, भारत की यानी ईस्टर्न एशिया के लिए निकलता है। एक सुना होगा, ये वाला इलाका देखा, ये अफ्रीका ना हो, ये अफ्रीका ना, और अफ्रीका में एक छोटा सा आइलैंड है जिसका नाम है मेडागास्कर, और बताया जाता है ये ना, ये इंडिया अपना। और जब बार्थोलामा डियाज चौदह सौ अट्ठासी जब यहां से पुर्तगाल से निकला, अटलांटिक महासागर होते हुए आया, तो इसको लगा ना कि जो मेडागास्कर हो, ये मेडागास्कर ही तुम्हारा इस भारत है। मेडागास्कर के पास पहुंचा, इसको समझ नहीं आ रहा था कि भारत क्या है, भारत कौन है, भारत नहीं है। ये यहां पे जब पहुंचा इसको लगा इसको जाना चाहिए था यहां, लेकिन यहां नहीं गया, ये इसी के चारों ओर रह गया। अभी इसका कभी मंदिर गए हो, परिक्रमा देखा होगा, त्रिपेक्षण देखा होगा, मंदिर के चारों ओर घूमता है लोग, प्रणाम करता है। सेम ही पगला जो था ये चारों ओर घुमा, क्योंकि उसको लगा भारत यही है, चारों तरफ घूमने लगा। बोला कि ना हो, ये तो पूरा नारियले का पेड़ नारियल पेड़ है, ये भारत नहीं हो सकता है।
अब इसको लगने लगा कि भाई साहब समुद्र में फंसे हुए हैं, भारत तो है नहीं, ज्यादा इधर उधर गए तो काम तमाम है, इससे बेटर है कि वापस लौट चलो। अब लौट चले और बार्थोलामा डियाज मेडागास्कर से घूम के फिर पहुंच गया तुम्हारा पुर्तगाल। चार्ल्स फर्स्ट ताक में है, मेरे करण अर्जुन आएंगे, तिलक लगाएंगे, उसको लड्डू खिलाएंगे, मेरा बेटा आ रहा है, व्यापार यानी रास्ता खोज करके बेटा खाक आएगा। बेटा मुंह लटके ले आया। चार्ल्स फर्स्ट बोला का रे का हो लोग किसको खोज ली? बोला गए तो थे लेकिन हमको पता चला कि ये तुम्हारा ये कहाँ कौन था, कौन टापू वापू था, वहां से लौट के आ गया, हमरा नहीं पता भारत की। बोला मार के सुता के मारेंगे तुम्हारे कान के नीचे। पगला बड़ी ओवर स्मार्ट बन रहा था कि हम खोज लेंगे, हम खोज लेंगे, तुमसे कुछ नहीं होने वाला, चल बैठ। फिर से उसका मन में जो एक आस थी व्यापार करने की, वो आस अभी तक पूरा नहीं हो रहा है। चौदह सौ अंठानवे में कहा बेटा, चौदह सौ अंठानवे में एक बुढ़वा छह फीट लंबा वही पीछे बैठल है, बड़ा बड़ा दाढ़ी लेके खड़ा, बोला कि कौन कोई नहीं जाएगा हो, हाथ उठाए, बोला हम जबो। बोला ओकरे जैसा ओवर स्मार्ट नहीं बनता है वो। बोला पगला था इसे कि हम जब, बोला ना हम जाएंगे, हम जाएंगे, तुम्हारे करण अर्जुन जाएगा और पूरा करके भी आएगा, ठाकुर को मार के भी आएगा। और वो बुढ़वा कोई और नहीं, वो बुढ़वा कौन था तुम्हारा? दी वास्को डिगामा, यानी वास्को डिगामा। पहला बंदा जो भारत बार्थोलामा डियाज, लेकिन भारत का खोज नहीं कर पाया, चौदह सौ अठासी में निकला था, ये मेडागास्कर से घूम के चला गया था। पहला बंदा जिसने भारत की खोज की वो कोई और नहीं था, वो तुम्हारा क्वेश्चन आता है, वो क्वेश्चन आता है मेरे दोस्त, एक क्वेश्चन आता है कि भारत की क्या उससे पहले भारत नहीं था क्या? क्वेश्चन ऐसे, समुद्र के रास्ते भारत की खोज किसने की? तो वास्को डिगामा ने की। उससे पहले भी तो भारत था। अब ये तो बताएं हमारा सभ्यता बहुत पुराना है। समुद्र के रास्ते तुम्हारा किसी ने खोज किया तो वास्को डिगामा किया। किसने किया? वास्को डिगामा ने किया। ये अपना भारत, और भारत वास्को डिगामा आता है, ये केरल है तुम्हारा, केरल, केरल वाले इलाके में, ये वाले इलाके में आया तुम्हारा। क्या है, सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे को भारत पहुंचता है। सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे को वास्को डिगामा भारत आया केरल के कालीकट तट पर। इसको कई बार क्वेश्चन आया है कि जहां पे पहुंचा था उसका नाम क्या था? कालीकट, यानी ये केरल में। बारात गए हो, बारात जाते हो ना तो देखना, यदि लड़का के तरफ से बारात हो तो लड़का का जीजवा और फूफा जो रहता है ना, बड़ा छेल चबीला रहता है। लड़का को एंगेजमेंट में यदि रिंग पहना दिया तो जीजवा बोलेगा हमको भी काहे नहीं पहनाया। फूफा अलगे बदमाश रहता है। इज्जत चाहिए, भाई को चाहिए फुल इज्जत, जीजा जी को फुल इज्जत चाहिए, फूफा जी को फुल इज्जत चाहिए। और कोई पगला रहा लड़की के तरफ से तो वही उठा के पटक देता है जीजबो को।
तो इज्जत चाहिए उसको। तो वास्को डी गामा जब आया तो वास्को डी गामा को भी इज्जत चाहिए। वास्को डी गामा जब पहुंचा तुम्हारा ये केरल के कालीकट तट पे, कब पहुंच रहा है? सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे को। तो इसका एक बंदे ने स्वागत किया, कई बार क्वेश्चन आया हुआ है, जेमोरिन ने इसका स्वागत किया था। कई बार कई टीचर को हम सुने हैं कि जेमोरिन बताता है कि वहां का राजा था, नाम था, नाम नहीं था जेमोरिन। जेमोरिन एक पोस्ट है, जिस प्रकार पी एम एक पोस्ट है, मोदी ने एक नाम है, पी एम नाम नहीं है, पी एम एक पोस्ट है। जेमोरिन जो था वो एक पोस्ट होता था, वहां के राजा को कहा जाता था। और ये क्वेश्चन आया है कि वास्को डी गामा जब भारत आया तो उसका स्वागत किसने किया? तुम्हारा किसने किया? जेमोरिन ने किया। सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे को तुम्हारा आया। क्वेश्चन आया हुआ है, एग्जाम में भी आया हुआ है। बताया जाता है दो साल रहा ये, और दो साल रहा भर पेट, साठ जहाज लेके आया था, साठों भर के लेके गया वहां पे। पंद्रह सौ में लौट के जाता है तुम्हारा भाई साहब। जब देखता है पुर्तगाल के आदमी, चकाचौंध यानी दीन दुनी रात चौगन्नी वाला हाल हो गया। इतना पैसा तुम्हारा कभी कोई देखा नहीं था। हमारा भारत बहुत ज्यादा अमीर था। अब इसी से पता कर सकते हो भारत की जी डी पी में तैंतीस परसेंट हिस्सेदारी हुआ करती थी। वर्ल्ड के जी डी पी में तैंतीस परसेंट यानी सौ रुपए का सामान बन रहा है तो तैंतीस रुपए का सामान सिंगल भारत में हो रहा है। अभी ढाई रुपया तीन रुपया, और उस समय तैंतीस रुपए। लोग नीचे से ऊपर जाता है, हम लोग ऊपर से नीचे आए, खाए खाए, अभी हम लोग बढ़ रहे हैं धीरे धीरे। अब समझ सकते हो कि हम लोग कितने अमीर थे। जहां डाल डाल पर सोने की चिड़िया करती बसेरा, वो भारत देश है मेरा। नाम गाना सुने ही होंगे आप लोग। अब भारत इतना तुम्हारा अमीर था। अब हुआ क्या, जब वास्को डी गामा गया, जब पुर्तगालियों ने देखा कि इतना पैसा है भाई साहब क्या करे, अब सोचा कि ना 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 कुछ तो करना पड़ेगा। अब उसने बहुत कुछ किया। फिर एक बंदा था पेड्रो अल्ब्रेज, उसको भी भेजा। खैर वो सबसे क्वेश्चन आता नहीं। पेड्रो अल्ब्रेज नाम का एक बंदा था जो आया था तुम्हारा। ये क्वेश्चन कई बार आया है कि पुर्तगालियों का फर्स्ट फैक्ट्री जो था वो कहां था, तो कोचीन में था पंद्रह सौ तीन ईस्वी में। पुर्तगालियों का फर्स्ट फैक्ट्री कहां, तो कोचीन में पंद्रह सौ तीन ईस्वी में। क्वेश्चन आया है मेरे दोस्त, क्वेश्चन पूछता है। अब हुआ क्या, अब पुर्तगाली ने बोला कि नहीं नहीं नहीं, अब जो है पहले क्या होता था, आता था सामान लेता था फिर चल जाता था। बोला अब ऐसे मत करो, आना और सामान लेके जाना ऐसे मत करो, एक बंदा को रखो वहां फिक्स कर दो, उसको नाम दो वाइसराय का, उसको वहीं पे रखो, भारत में ही रखो। और कई बार क्वेश्चन आया हुआ है कि who was the first viceroy of Portuguese in India, Bharat में पुर्तगालियों का प्रथम वाइसराय कौन था? भारत में पुर्तगालियों का जो प्रथम वाइसराय था उसका नाम था तुम्हारा बेटा फ्रांसिस्को डी अल्मीडा, जो पंद्रह सौ पांच से पंद्रह सौ नौ तक रहता है। ये कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है। अल्मीडा को बोला कि तुम जा रहे हो, ध्यान में रखना कि भारत को कैसे अंदर लेना है, अपने अंदर लेना है। वो सोने की देने वाली मुर्गी है, उसको पकड़ के रखना अपने पास। हम हमको चाहिए कि वो रहे, वो रहे। अब उसके लिए तुमको जो करना है, जो पॉलिसी अपनाना है अपनाओ, बट हमको चाहिए वो वो सोने की मुर्गी हमको चाहिए। वो अंडा देने वाली, सोने के अंडा देने वाली मुर्गी है वो। भारत इतना धनवान, तुम्हारा इतना रिचेस्ट कंट्री है। अल्मीडा आता है, अल्मीडा आया पंद्रह सौ पांच से पंद्रह सौ नौ तक रहा। अभी बताएं कि अल्मीडा को प्रथम वाइसराय कहा जाता है। Who was the first viceroy of Portuguese in India? तो क्वेश्चन आना, आंसर फ्रांसिस्को डी अल्मीडा। बड़ा सा नाम है, इतना नाम नहीं भी याद रखिएगा तो बस अल्मीडा याद रखिएगा, जो पंद्रह सौ पांच से पंद्रह सौ नौ तक रहा। इसने जमीन पे ज्यादा अधिकार करने के बजाय समुद्र पे अधिकार किया। देखना एक क्वेश्चन ये, ये समझ लेना कि जिसका समुद्र पे अधिकार है उसका कहीं ना कहीं विश्व पे भी अधिकार है। उसका सबसे मस्त एग्जाम्पल है यू एस ए। क्यों दक्षिण चीन सागर के लिए क्वाड बन गया, चार देशों ने मिला लिया। क्यों चाइना को नीचे दबाना चाह रहा है? क्वाड बनाना हो चार देशों का, भारत, ऑस्ट्रेलिया, यू एस ए, जापान, चारों देश ने मिलकर के क्वाड बनाया संस्था, ताकि चाइना को सबक सिखा के सके, चाइना को दक्षिण चीन सागर पे, साउथ चाइना सी पे कमांड कर सके। क्योंकि चाइना ने नाइन डैश लाइन बताया है, बताइए कि सारा एरिया हमर हो और ककरो ना हो। बगल के छो छोटे छोटे देश है, सबको बोलता है तो और एरिया ना है, ये हमारा एरिया है। उसी को सबक सिखाने के लिए ऐसा बनाया। तो समुद्र पे अधिकार, समझ रहे हो, समुद्र पे अधिकार। और ये जो अल्मीडा आया है, इसने पॉलिसी ही ऐसा लाया था समुद्र पे अधिकार करने का। अल्मीडा ने क्या लाया? अल्मीडा ने एक पॉलिसी लाया, कई बार एग्जाम में पूछा गया है मेरे जान, blue water policy. Blue water policy किसने लाया? शांत जल की नीति किसने लाई तुम्हारी? तो फ्रांसिस्को डी अल्मीडा ने शांत जल की नीति लाई। और इसका सबसे बड़ा कारण समझ लो मेरे मेरे दोस्त, समझाना मेरे बात को, ये क्या है? एक कार्टेज सिस्टम है और दूसरा ब्लू वाटर पॉलिसी है। ये क्या होता है? जैसे फॉर एग्जाम्पल तुम कहीं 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 पे गए, तुम पटना आए, तुम पटना आए, तुम सीधा आए, किसी मकान में घुस के रहने लगोगे क्या? नहीं ना, पहले मकान मालिक से पूछोगे ना कि हम आपके रूम में रहे या ना रहे। मकान मालिक बोला हाँ तो हाँ, ना तो ना, बोल दिया रह जाओ रह जाओ, नहीं तो नहीं। यही था तुम्हारा ये वाला कि अब यदि हिंद महासागर, ये हिंद महासागर ना हो और इसी वाले इलाके में ना, हिंद महासागर के दो ब्रांच, ये बे ऑफ बंगाल यानी बंगाल की खाड़ी और दूसरा अरब सागर, यानी इस वाले में यदि पता था कि कोई भी आएगा तो इसी होके आएगा, तो क्यों ना समुद्र पे ही हम अधिकार जमा ले। और समुद्र पे अधिकार जमाने के लिए ही तो दोनों लाया था ब्लू वाटर पॉलिसी और कार्टेज सिस्टम। तो जैसा हम बोले ना कि अभी तुम बिल्डिंग में जाओगे तो बिल्डिंग ओनर को बोलोगे मैं रहूं, और बिल्डिंग ओनर यदि बोलेगा हां रहो तो रहोगे, नहीं तो नहीं रहोगे। बिल्डिंग का मालिक वो है, तुम नहीं हो।
तो इसने यही बोला कि कोई यदि शिप, कोई भी देश का यदि जहाज इस वाले इलाके में आता है तो उसको पहले हमसे परमिशन लेना पड़ेगा। मैं यदि बोलूं हां तो हां, ना तो ना। अब मान के चलो तुमको दे भी दिया, परमिशन दे दिया है हो तो फ्री में तुमको रहने देगा रूम में? फ्री में तो नहीं ना देगा, उसके बदले में पैसा चाहिए ना। ये वही था, मतलब बदले में पैसा। यानी यदि पुर्तगाल बोल रहा है किसी ए नाम के कंपनी को, ठीक है तुम्हारा जहाज आया, पहले तो परमिशन दिया, और दूसरा बोल रहा है कि ठीक है यदि हम आने देते हैं तो बदले में तुमको पैसा देना पड़ेगा। इसका मतलब कहीं ना कहीं समुद्र पे आधिपत्य किसका जम गया है, तो पुर्तगालियों का जम गया है। पुर्तगालियों ने अपना आधिपत्य जमा लिया मेरे दोस्त, समझना मेरे बात को। तो क्वेश्चन आएगा कि ब्लू वाटर पॉलिसी किसने लाया, तो अल्मीडा ने लाया। काटे सिस्टम किसने लाया, तो अल्मीडा ने लाया। और कब से कब तक था अल्मीडा, तो पंद्रह सौ पांच से पंद्रह सौ नौ तक। और who was the first viceroy of Portuguese in India, then answer will be Francisco de Almeida. Question आता है, समझना समझना समझना, क्लियर है? नौ में बोला कि तुम आ जाओ, तुम बहुत दिन रह लिए, दूसरे को भी भारत घूमने दो, दूसरे को भी तो पता चले भारत कैसा है। अल्मीडा को बुला लिया गया। इसके बाद दूसरा जो आया उसका नाम था तुम्हारा कुछ और नहीं, अल्बुकर्क। बड़ा सा नाम मत रखो, अल्फांसो डी अल्बुकर्क, इतना बड़ा लंबा नाम याद नहीं हो रहा है, तो मेरे दोस्त मात्र अल्बुकर्क नाम रखो। और इसका टाइम पीरियड है पंद्रह सौ दस से पंद्रह सौ पंद्रह। कब से कब तक? पंद्रह सौ दस से पंद्रह सौ पंद्रह तक इसका टाइम है। He was the real founder of Portuguese in India. इसे भारत में पुर्तगालियों का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। क्वेश्चन आता है मेरे दोस्त, क्वेश्चन आता है कि किस पुर्तगाली वायसराय को भारत में वास्तविक संस्थापक कहा गया है, तो कोई और नहीं, वन एंड ओनली अल्बुकर्क, जो कब से कब तक है? पंद्रह सौ दस से पंद्रह सौ पंद्रह तक। क्लियर है? जब अल्मीडा आया था तो उसको बोला समुद्र पे अधिकार करो, इसको बोला कि तुम जमीन पे अधिकार करो, तुम जमीन पे अधिकार करो, जमीन को लो, हमको नहीं हमको नहीं पता तुम कैसे लोगे, लेकिन तुम जमीन लो, हमको चाहिए जमीन लो, एनी how लो, हमको जमीन चाहिए। एक ने तुम्हारा एक ने तुम्हारा समुद्र को दिया और दूसरा बोल रहा है कि नहीं हमको जमीन चाहिए, अब एनी how हमको जमीन चाहिए, चाहे जैसे हो हमको चाहिए जमीन। ये आया, एगो मस्त जगह हो दोस्त, बहुत बढ़िया जगह हो, घूमे वाला जगह हो, अकेले जाएगा तो अकेले जाना, हम तो नहीं बोलेंगे अकेले जाना। क्या जगह है सुन लो, ये तुम्हारा केरल, केरल के ऊपर कर्नाटका, कर्नाटक के नीचे एगो छोटका गो राज्य है, बहुत मस्त राज्य है ये। यदि इंग्लैंड, ब्रिटेन, फ्रांस, लंदन घूमना हो तो मत घूमो, सीधा जाके बिहार से निकलो और सीधा पहुंच जाओ गोवा, मस्त हो। अकेले मत जाना, किसी को लेके जाना। अब किसको लेके जाएगा तुम खुद सोचना, हम नहीं बताएंगे, लेकिन किसी को लेके जाना, मस्त जगह है पूरा।
शाम होते ही क्लब में घुसो और यो यो करते रहो, मजा आए तो सारा नजारा तुम्हारा पेरिस से लेकर के और जर्मनी से लेकर के स्विट्जरलैंड का ज्यादा यदि ज्यादा नजारा देखना हो तो पहुंच जाओ तुम्हारा ये कहां पे, ये गोवा। बेटा गोवा गोवा नहीं है, गोवा का नाम बीजापुर है, बीजापुर वाला इलाका है उस समय, समझना मेरे बात को। और ये भारत जो देख रहे हो, भारत जो देख रहे हो, इसका समझना, ये जो तुम्हारा दिख रहा है मेरे दोस्त, इसको पश्चिमी घाट कहते हैं। और ये जो तुमको दिख रहा है ये पूर्वी घाट है, समझ आ रहा? और ये एक तुम सुनेगा, एक ज्योग्राफी में एक टर्म सुना होगा, डेल्टा। डेल्टा डेल्टा मतलब पानी पानी। ये मेरा हाथ है, मेरे बात को समझना, ये मेरा हाथ है और मेरा हाथ पूरा ऐसे है। अभी यदि हम इसको ढाल देते हैं तो नदी का बहाव भी इधर ही होगा। स्लोप ज्यादा है मेरे दोस्त तो गति ज्यादा हो गई, और गति ज्यादा होगा तो करंट भी बहुत ज्यादा होगा। इसीलिए भारत जो है वो पूरब की ओर झुकी हुई है और अधिकतर नदी जो है भारत की वो किधर की ओर बहती है, पूरब की ओर बहती है। और नदियों का, जब नदी निकलती है तो जवानी में, जवानी में बड़ा खून गर्म रहता है, तो रो रहते हो। तुमको बोल दे कि दस पंद्रह साल, सोलह साल, सत्रह साल के बच्चा को बोल दे कि पांच बार पांच फ्लोर को ऊपर नीचे करो, कर लेगा। लेकिन अस्सी साल के बुढ़वा को बोलेगा कि पांच फ्लोर पांच बार मार लाठी से कपार फाड़ दो तो, तो और हो ही नहीं सकता। वो जोश नहीं है उसमें, जो जोश, जो एनर्जी तुम्हारे सोलह साल सत्रह साल के बच्चे में। सेम नदियों है, जब पहाड़ पर से उतरती है तो ढाल बहुत ज्यादा होता है, करंट बहुत ज्यादा होगा, गति बहुत ज्यादा होगा, सब कुछ को तोड़ते फोड़ते आएगी। लेकिन वही जब मैदान वाले इलाके में घुसता है तो ढाल पूरा शून्य हो जाता है। और ढाल पूरा शून्य हो गया बेटा तो वो अब करंट नहीं रही, वो स्पीड नहीं रही नदी में। और जब स्पीड नहीं रहेगी, गति नहीं रहेगी, तो जितना कुछ लेके आया था सब छोड़ देता है। बोलता है ना, ना कुछ लेके आया था ना कुछ लेके जाओगे, अकेले ही आए थे अकेले ही जाओगे। तो जिस प्रकार मनुष्य के जीवन में ये थ्योरी बैठता है, उसी प्रकार नदियों का भी यही है। जब आती है तोड़ के, तोड़ फाड़ करके बहुत कुछ लेके आती है, लेकिन वही जब समुद्र में मिलती है, सुने हो ना, ये जब समुद्र में मिलती है तो इसका करंट इतना कम हो जाता है, तो जब नदी आती है तो ऐसे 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 बट जाता है। और यही जो है तुम्हारा, यही पूरा बालू ही बालू, पूरा बालू ही बालू, पूरा बालू ही, इसी को तो डेल्टा फॉर्म कहते हैं। और ये तुम्हारा पूर्वी घाट डेल्टा के लिए फेमस है। और जहां बालू होगा वहां क्या कार्गो शिप अच्छा उतरेगा क्या, अच्छा बंदरगाह होगा क्या? नहीं होगा। बालू पे तुम कार्गो शिप को चला सकते हो? नहीं चला सकते हो। पूर्वी घाट नहीं, पश्चिमी घाट, लेकिन चट्टान का किनारा है, आराम से नाव लगाओ, सामान उतारो, सामान चढ़ाओ, फिर नाव को भेज दो, कोई दिक्कत नहीं। तो पुर्तगाली व्यापार करने के लिए ही आए थे। और ये बीजापुर वाला जो इलाका है ये पश्चिमी घाट में पड़ता है, पश्चिमी घाट में पड़ता है।
राजा था आदिल शाह, अल्बुकर्क गया उसके पास, बोला है ना सुन, बोला हमको ये चाहिए एरिया। आदिल शाह बोला ना जान ना पहचान, मैं तेरा मेहमान हो कौन बे तुम, तुमको क्यों दे दे हमको ये एरिया? बोला हम उनको नहीं पता, हमको चाहिए ये एरिया चाहिए। बोला ना दिया तो, बोला सुता के मारेंगे, सुता के मारेंगे। और भाई साहब जैसे ही बोला, आदिल शाह बोला ठीक। और कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आया है कि पुर्तगालियों ने गोवा को कब लिया, तो पंद्रह सौ दस में लिया। कब लिया? पंद्रह सौ दस में लिया गोवा को। क्लियर है? आज चूंकि टाइम बहुत ज्यादा हो गई है, ठीक है, आज इतना ही रहने दो, फिर आगे इससे लेके चलेंगे, आगे लेके चलेंगे मेरे दोस्त। आज इतना तक समझ आ गया होगा, बहुत अच्छा आप लोग दिए हैं, रेगुलरली वही बना करके रखे हैं। माने कि वो इसमें बहुत सारे बच्चे हैं जो पढ़े भी होंगे हमसे ऑफलाइन में, तो इसलिए मेन मेन भी ये कारण होगा। और लेकिन वो जो रात में जो नौ बजे लेके आते हैं हम लोग प्रीवियस ईयर वाला, उसमें रहना मेरे दोस्त, ठीक है। अब हमको बता दो, हमको एक बार बता दो कि कोई दिक्कत हुआ यहां तक, अभी तक आज जितना हम लोग पढ़े हैं इसमें कोई दिक्कत हुआ तो हमको बता दो, हमको बता दो। आज बस इतना ही रखेंगे। ओके मेरे दोस्त, धन्यवाद, आप लोग इतना तारीफ कर रहे हैं, ठीक है। मिलते हैं वही वही और वही एनर्जी में मिलेंगे रात के नौ पंद्रह में। जब तक तोड़ेगा नहीं तब तक छोड़ेगा नहीं, जब तक है जान, जब तक है जान, जब तक है जान मेरे दोस्त, रहना है संग और चलते रहेंगे। आते हैं, मिलते हैं रात में वही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ। और वो ब्रह्मास्त्र है तुम्हारा, उस अस्त्र को कभी भी मत छोड़ना। एग्जाम तुम्हारा वही ब्रह्मास्त्र निकालेगा, जितना प्रैक्टिस क्वेश्चन मारेगा उतना तुम्हारा एग्जाम मजबूती के साथ अच्छा से होगा। नेक्स्ट क्लास बाबा इसी समय में डेली होगा, चिंता मत करना। नेक्स्ट क्लास इसी समय में history को पढ़ रहेंगे, डेली होगा, चिंता मत करना। Thank you, धन्यवाद, मिलते हैं कल मेरे दोस्त, लव you है, कल मिलते हैं।